सो गुड मॉर्निंग गाइस, चलिए स्टार्ट करते हैं आज के यानी कि 8 दिसंबर के इंपॉर्टेंट Current Affairs को। तो इस प्रश्न में आपसे पूछ रहे हैं अभी हाल ही में किस भारतीय स्टार्टअप को द अर्थ शॉट पुरस्कार 2022 के लिए चुना गया? तो आंसर होगा खेती। तो पर्यावरण में उनके योगदान के लिए हर साल 5 विजेताओं को यह अर्थ शॉट पुरस्कार दिया जाता है। पहली बार इसको 2021 में दिया गया था, यानी कि आप कह सकते हो उस बार ये इसका दूसरा संस्करण है। इस बार भी 5 नए स्टार्टअप्स को दिया गया है, जिनमें से एक भारतीय स्टार्टअप भी है, उसी का नाम है खेती। ये स्टार्टअप छोटे खेतों को जलवायु परिवर्तन के प्रभाव से बचाने के लिए green house in a box तकनीक का उपयोग करता है। ये हैदराबाद का स्टार्टअप है, तो ये आप याद रखना। अच्छा, 2021 में दिल्ली के जो विद्युत मोहन थे उनको ये पुरस्कार मिला था हवा को शुद्ध करने के लिए। और 2022 में खेती नाम के स्टार्टअप को मिला है ये पुरस्कार। और ये स्टार्टअप स्टार्टअप किसका है? कौशिक कप्पा गंतुलु का। अच्छा, इस पुरस्कार को देता कौन है? रॉयल फाउंडेशन और प्रिंस विलियम के द्वारा दिया जाता है। अच्छा, अर्थ से आपको याद आएगा वर्ल्ड अर्थ डे, विश्व पृथ्वी दिवस कब मनाते हैं? 22 अप्रैल को। और champions of the earth award 2022 अभी किसे मिला था? तो आंसर होगा पूर्णिमा बर्मन को मिला था। और खेती से आपको याद आएगा प्राकृतिक खेती को बढ़ावा देने के लिए अभी किसने जीवा कार्यक्रम शुरू किया था? तो आंसर होगा नाबार्ड ने। नाबार्ड की स्थापना होती है 12 जुलाई 1982 को। किसकी सिफारिश पे इसकी स्थापना होती है? शिवरमन समिति। और अगर आपसे पूछा जाए कि कार्बन तटस्थ खेती के तरीकों को पेश करने वाला पहला राज्य कौन सा बना, तो आंसर होगा केरल। चलो ये बताओ, व्हीटली गोल्ड अवार्ड 2022 किसे मिला था? ये हिम तेंदुए के संरक्षण के लिए मिला था चारुदत्त मिश्रा को। अब एक होमवर्क प्रश्न आपके लिए होगा, अभी रॉयल गोल्ड मेडल 2022 का सम्मान किसे मिला? बताओ आप, हम बढ़ते आगे। फिर बताइए अभी हाल ही में किसे ओएनजीसी का अध्यक्ष नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा अरुण कुमार सिंह को। तो अभी 7 दिसंबर 2022 को बीपीसीएल के पूर्व अध्यक्ष अरुण कुमार सिंह को ओएनजीसी के नए अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। ओएनजीसी यानी कि oil and natural gas company, स्थापना होती है 1956 में, नई दिल्ली में मुख्यालय है। ये एक महारत्न कंपनी है। अब महारत्न से आप पूछोगे कि बताओ अभी टोटल कितनी महारत्न कंपनियां हैं, तो अभी 12 हो चुकी है। 12वें नंबर की थी आरईसी। यहाँ पे आरईसी का मतलब क्या हो गया? Rural electrification corporation. और नवरत्न कंपनियां भी 12 है, जबकि मिनी रत्न 73 है। आप जानते हो अभी बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के नए एमडी सीईओ बने हैं सुंदर रमन राममूर्ति। प्रसार भारती के सीईओ बने थे गौरव द्विवेदी। और all India rubber industries association के अध्यक्ष बने रमेश केजरीवाल। ये नाम भी न्यूज में थे, याद रखना। बढ़ते आगे।
चलिए फिर बताइए, नवी विश्व आयुर्वेद कांग्रेस का आयोजन ये किस राज्य में किया गया? तो आंसर होगा गोवा में। तो विश्व आयुर्वेद कांग्रेस का ये नवा संस्करण था जिसका आयोजन कहाँ पे हुआ? गोवा में हुआ, गोवा की कैपिटल पणजी में। इसका उद्घाटन किया हमारे आयुष मंत्री जो कौन है? सर्बानंदा सोनोवाल। अच्छा, आयुष की बात करते हैं तो आयुष का क्या मतलब हो गया? देखो, ए मतलब हो गया आयुर्वेद, वाई मतलब हो गया योग, यू से हो गया यूनानी और नेचुरोपैथी, एस से हो गया सिद्धा, एच से हो गया होम्योपैथी। तो आयुष के अंदर ये सब आते हैं। ये मैं आपको क्यों बता रहा हूं? क्योंकि यहीं पे यानी कि इसी सम्मेलन में तीन राष्ट्रीय आयुष संस्थान देश को समर्पित किए गए हैं। अब कौन-कौन से वो आयुष संस्थान हैं? एक आयुर्वेद से रिलेटेड है, एक यूनानी से रिलेटेड है, एक होम्योपैथी से रिलेटेड है। यानी कि राष्ट्रीय आयुर्वेद संस्थान ये कहां पे? ये गोवा में। एक राष्ट्रीय यूनानी संस्थान ये बना है गाजियाबाद में, और राष्ट्रीय होम्योपैथी संस्थान ये बना है नई दिल्ली में। ये आपको और याद रखना है। अच्छा, आयुर्वेद की बात है तो पहले तो आपको याद आएगा एक आयुर्वेद दिवस होता है जो हम कब मनाते हैं? धन्वंतरी जयंती के दिन। और इस बार हमने ये मनाया है 23 अक्टूबर को। और इसकी थीम क्या थी? हर दिन हर घर आयुर्वेद। और आप जानते हो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने global centre for traditional medicine इसकी स्थापना कहां पे की है? जामनगर में। और अगर पूछूं अभी यूके संसद के द्वारा आयुर्वेद रत्न पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? तनुजा नेसारी को। और अभी अक्टूबर की बात है, हमारे जो आयुष मंत्री हैं सर्बानंदा सोनोवाल, उन्होंने बताओ कहां पे आयुष उत्सव का आयोजन किया था? कश्मीर आंसर होगा। वैसे बात यहाँ पे गोवा की है तो ये रहा मैप में गोवा। देखो गोवा की कैपिटल पणजी है और पणजी किस नदी के किनारे स्थित है? मांडोवी नदी के किनारे। मुख्यमंत्री कौन है? प्रमोद सावंत है। अब थे अभी आपको याद होगा भारत और अमेरिका के बीच में संगम अभ्यास, नौसैनिक अभ्यास हुआ था गोवा में ही। अभी नवंबर में तिरपनवा international film festival of India का आयोजन हुआ था गोवा में ही। और इसमें सबसे इंपॉर्टेंट याद रखना कि Satyajit Ray life time achievement award ये किसे मिला है? कार्लोस सोरा को मिला है। ये स्पेनिश फिल्म निर्देशक हैं। और अगले साल थर्टी सेवेंथ नंबर के जो नेशनल गेम्स होंगे ये गोवा में होंगे। अभी थर्टी सिक्स नंबर के ये हुए थे गुजरात में, जिसमें पहले स्थान पे सर्विसेज था, दूसरे नंबर पे महाराष्ट्र था। और उच्च शिक्षा में यानी कि हाई एजुकेशन में 100% न्यू एजुकेशन पॉलिसी को लागू करने वाला आपका पहला राज्य गोवा है। लेकिन अगर आपसे पूछे प्री प्राइमरी लेवल पर न्यू एजुकेशन पॉलिसी को लागू करने वाला पहला राज्य कौन सा है, तो आंसर होगा उत्तराखंड है। और यूनिफॉर्म सिविल कोड यानी कि समान सिविल संहिता एकमात्र ये गोवा में ही लागू है। हर घर के लिए ओडीएफ और बिजली हासिल करने वाला राज्य आपका गोवा है। देश का पहला रेबीज मुक्त राज्य ये भी गोवा है। अच्छा, आप तो ये बताओ गोवा को पुर्तगाल से मुक्त कराने के लिए कौन सा ऑपरेशन चलाया गया था? ऑपरेशन विजय 1961 में। और गोवा का स्थापना दिवस होता है 30 मई को।
गोवा मुक्ति दिवस, गोवा लिबरेशन डे मनाया जाता है 19 दिसंबर को, और एक गोवा क्रांति दिवस भी होता है 18 जून को मनाते हैं। तो ये सारे पॉइंट्स याद रखना, बढ़ते आगे। चलिए बताइए, अभी दिसंबर 2022 में विश्व भारोत्तोलन चैंपियनशिप 2022 में मीराबाई चानू ने कौन सा पदक जीता है? तो आंसर होगा रजत पदक यानी कि सिल्वर मेडल। अच्छा, पहला प्रश्न तो यही बन जाएगा कि वर्ल्ड वेटलिफ्टिंग चैंपियनशिप 2022 इसका आयोजन कहाँ पे हुआ? कोलंबिया में। कोलंबिया की कैपिटल बोगोटा में, जहां पे मीराबाई चानू ने सिल्वर मेडल जीता है 49 किलोग्राम कैटेगरी में। इन्होंने 2017 में गोल्ड जीता था, फिर 2019 में ये चौथे स्थान पर रही थी और अब 2022 में सिल्वर इन्होंने जीता है। टोटल भार कितना उठाया इन्होंने? 200 किलोग्राम का वजन उठाया, जबकि चाइना की जियांग हुई हुआ ने 206 किलोग्राम का भार उठा करके गोल्ड जीत लिया। अच्छा अच्छा आपके लिए पहला प्रश्न तो यही बन जाएगा कि अभी इंडियन वेटलिफ्टिंग फेडरेशन के नए प्रेसिडेंट कौन बने थे? तो आंसर होगा सहदेव यादव बने थे। और इंटरनेशनल वेटलिफ्टिंग फेडरेशन का हेडक्वार्टर कहां पर है? लुजेन स्विट्जरलैंड में है। और मैं अगर आपसे पूछूं कि आईडब्ल्यूएफ विश्व युवा चैंपियनशिप 2022 जो कि लियोन मैक्सिको में हुई थी, उसमें गोल्ड जीतने वाले पहले भारतीय वेटलिफ्टर कौन बने थे? तो आंसर होगा गुरु नायडू सनापति। 55 किलोग्राम कैटेगरी में गोल्ड जीता था इन्होंने। और अगर आपसे पूछें जूनियर वर्ल्ड वेटलिफ्टिंग चैंपियनशिप जो कि ग्रीस में हुई थी, उसमें गोल्ड जीतने वाली पहली भारतीय कौन थी? तो आंसर होगा हर्षदा शरद गरुड़। और वेटलिफ्टिंग की जब भी बात आती है तो कर्णम मलेश्वरी का नाम आपको जरूर याद रखना है। इनसे प्रश्न कैसे बनता है कि ओलंपिक में पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी? तो आंसर होगा कर्णम मलेश्वरी थी। सन 2000 का जो सिडनी ओलंपिक हुआ था उसमें इन्होंने ब्रोंज जीता था। ये वेटलिफ्टर है और अभी इनका नाम न्यूज में भी था क्योंकि दिल्ली स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी की ये पहली वाइस चांसलर बनी है। वैसे ओलंपिक में पदक जीतने वाले पहले भारतीय पूछेंगे तो के डी जादव उनका नाम है, वो पहलवान थे। 1952 के हेलसिंकी ओलंपिक में उन्होंने ब्रोंज जीता था, कुश्ती में जीता था, पहलवान थे ना वो। तो ये सभी पॉइंट ध्यान रखना, बढ़ते हैं आगे। चलिए बताइए, अभी हाल ही में किस शहर में भारत के पहले ड्रोन कौशल प्रशिक्षण सम्मेलन का उद्घाटन किया गया? तो आंसर होगा चेन्नई में। तो हमारे सूचना व प्रसारण व खेल मंत्री हैं अनुराग ठाकुर। अभी उन्होंने चेन्नई में भारत के पहले ड्रोन कौशल प्रशिक्षण सम्मेलन का उद्घाटन किया है। उन्होंने चेन्नई में गरुड़ एरोस्पेस की विनिर्माण इकाई में 1000 ड्रोन सेंटर ऑफ एक्सीलेंस का भी शुभारंभ किया और गरुड़ एरोस्पेस की ड्रोन यात्रा ऑपरेशन 777 को भी हरी झंडी दिखाई है। इस ऑपरेशन 777 का उद्देश्य क्या है? भारत के 777 777 जिलों में ड्रोन की प्रभावशीलता को प्रदर्शित करना। गरुड़ एरोस्पेस ये चेन्नई में स्थित एक ड्रोन स्टार्टअप है।
जिसके आपको याद होगा ब्रांड एम्बेसडर बने थे महेंद्र सिंह धोनी। और आपको याद भी होगा गरुड़ स्पेस ये कहाँ पे अपना पहला एरोस्पेस प्लांट स्थापित करेगा? मलेशिया में। चलो आप तो ये बताओ, ड्रोन नीति को मंजूरी देने वाला पहला राज्य कौन सा बना? आंसर होगा हिमाचल प्रदेश। आपको याद है मेडिसिन फ्रॉम स्काई प्रोजेक्ट को किस राज्य में शुरू किया गया था? तेलंगाना में। और अभी भारत का सबसे बड़ा ड्रोन महोत्सव का आयोजन कहाँ पे हुआ था? नई दिल्ली में, जिसका उद्घाटन खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया था। और स्वास्थ्य सेवा में ड्रोन लॉन्च करने वाला पहला भारतीय राज्य ये आपका उत्तराखंड है। अच्छा, किस देश ने ड्रोन के आयात इंपोर्ट पर प्रतिबंध लगा दिया था? भारत ने। जबकि नागरिक हवाई क्षेत्र में ड्रोन को अनुमति देने वाला पहला देश कौन सा बना था? इजराइल बना था। और प्रधानमंत्री जी ने भारत में खेतों में कीटनाशकों का छिड़काव करने के लिए कितने किसान ड्रोन शुरू किए थे? तो आंसर होगा हंड्रेड। अभी देश का पहला ड्रोन स्कूल कहाँ पे खोला गया? मध्य प्रदेश के ग्वालियर में। और मध्य प्रदेश के ग्वालियर में प्रदेश के पहले ड्रोन मेले का भी आयोजन किया गया था। चलो बताओ, भारत की पहली ड्रोन फॉरेंसिक लैब ये कहाँ पे स्थापित की गई? केरल में। और इंद्रजाल क्या है? ये ड्रोन डिफेंस डोम सिस्टम है। किसने बनाया? ग्रीन रोबोटिक्स ने। ये हैदराबाद की कंपनी है। तो ये सब पॉइंट्स भी याद रखना, बढ़ते आगे। चलिए फिर बताइए, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा सात दिसंबर को। तो हर साल सात दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन दिवस के रूप में मनाया जाता है। अच्छा, सात दिसंबर को ही क्यों मनाते हैं? तो सात दिसंबर 1944 को शिकागो सम्मेलन में अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन संगठन की स्थापना का निर्णय लिया गया था। और फिर बाद में 1996 में संयुक्त राष्ट्र महासभा ने इस दिन को अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की थी। वैसे इस बार की थीम क्या है? वैश्विक विमानन विकास के लिए नवाचार को आगे बढ़ाना, यानी कि advancing innovation for global aviation development. अब फिर ये बताओ, अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन संगठन यानी कि इंटरनेशनल सिविल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर कहां पर है? मॉन्ट्रियल कनाडा में है। अभी आपको याद होगा ग्लोबल एविएशन सेफ्टी रैंकिंग 2022 के बारे में हमने पढ़ा था, वैश्विक विमानन सुरक्षा रैंकिंग के बारे में, जिसमें भारत 48 नंबर पे था और टॉप पे टॉप पे सिंगापुर था। और अभी डीजी यात्रा सेवा को कहां पे शुरू किया गया? दिल्ली, बंगलुरु और वाराणसी एयरपोर्ट पर शुरू किया गया। क्या है ये? फेस रिकॉग्निशन के जरिए अब आपको एंट्री मिलेगी, बोर्डिंग पास की जरूरत नहीं है, मतलब आपका चेहरा ही आपका बोर्डिंग पास है। आपको याद है सोलर एविएशन फ्यूल का इस्तेमाल करने वाली पहली एयरलाइन यह है स्विस इंटरनेशनल एयरलाइन। और विस्तारा एयरलाइन मर्ज हो जाएगी, मिल जाएगी एयर India में कब तक? 2024 तक। वैसे सरकार ने 200 नए हवाई अड्डे बनाने का टारगेट रखा है, कब तक? 2025 तक। देश का पहला कार्बन न्यूट्रल हवाई अड्डा ये कौन सा बना? लेह हवाई अड्डा। और जो दिल्ली एयरपोर्ट है ये पूरी तरह से हाइड्रो और सोलर एनर्जी से संचालित होने वाला पहला एयरपोर्ट बना था, जबकि पूरी तरह से सोलर एनर्जी पर चलने वाला दुनिया का पहला एयरपोर्ट कौन सा बना? कोचीन इंटरनेशनल एयरपोर्ट। अच्छा, वैसे इंपॉर्टेंट डे वाला क्वेश्चन है, तो दिसंबर में कौन कौन से डे मनाए? एक दिसंबर को वर्ल्ड एड्स डे मनाया था।
एक दिसंबर को अभी बीएसएफ ने अट्ठावनवां स्थापना दिवस मनाया अपना। दो दिसंबर को तीन डे मनाए थे, राष्ट्रीय प्रदूषण नियंत्रण दिवस यानी कि नेशनल पॉल्यूशन कंट्रोल डे, विश्व कंप्यूटर साक्षरता दिवस लिटरेसी डे और अंतर्राष्ट्रीय गुलामी उन्मूलन दिवस। तीन दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय दिव्यांगजन दिवस मनाया। चार दिसंबर को भारतीय नौसेना दिवस, पांच दिसंबर को वर्ल्ड सॉइल डे और अंतर्राष्ट्रीय स्वयंसेवक दिवस मनाया था। तो ये भी ध्यान रखना। बढ़ते आगे चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में भारत की किस महिला खिलाड़ी को para badminton player of the year 2022 नामित किया गया? तो आंसर होगा मनीषा रामदास को। तो मनीषा रामदास ये तमिलनाडु के पैरा बैडमिंटन प्लेयर हैं जिन्हें para badminton player of the year 2022 नामित किया गया है। और आपको याद है थॉमस कप ये पुरुषों का बैडमिंटन टूर्नामेंट है जिसको भी पहली बार भारत ने जीता है इंडोनेशिया को हरा करके। उबेर कप ये महिलाओं का बैडमिंटन टूर्नामेंट है जिसको साउथ कोरिया ने जीता चाइना को हरा करके। इसी तरह से आपको याद होगा ऑल इंग्लैंड बैडमिंटन टूर्नामेंट, और इसमें मेन सिंगल टाइटल जीता था विक्टर एक्सेलसेन ने, ये डेनमार्क के प्लेयर हैं और इन्होंने किसको हराया था, यानी कि उप विजेता कौन रहे थे, लक्ष्य सेन। और वुमेन सिंगल जीता था अकाने यामागुची ने, ये जापान की है। वहीं अगर इंडिया ओपन बैडमिंटन टूर्नामेंट की बात करते हैं, जिसे आप जानते हो योनेक्स सनराइज इंडियन ओपन 2022 के नाम से, इसमें मेन सिंगल टाइटल जीता था लक्ष्य सेन ने। और इसी तरह से अभी आपको याद होगा अभी दिसंबर में एशियाई जूनियर बैडमिंटन चैंपियनशिप में पदक जीतने वाली पहली भारतीय अंडर 17 शटलर कौन बनी है? तो आंसर होगा उन्नति। और ये एशियाई जूनियर बैडमिंटन चैंपियनशिप का आयोजन कहाँ पे हुआ था? थाईलैंड में। और हमारी एक और बैडमिंटन प्लेयर है पीवी सिंधु, अभी उन्होंने सैयद मोदी बैडमिंटन टूर्नामेंट को जीता जो कि लखनऊ में हुआ था। स्विस ओपन बैडमिंटन टूर्नामेंट उसको भी इन्होंने जीता है। बाकी आप जानते हो बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन का हेडक्वार्टर ये कुआलालंपुर मलेशिया में है। और आपसे पूछे अगर कि फुटबॉलर ऑफ द ईयर में बात करें तो men's footballer of the year चुने गए थे सुनील छेत्री, जबकि वुमेन्स में चुनी गई थी, जबकि women's footballer of the year चुनी गई थी मनीषा कल्याण। ये दोनों मनीषाएं देखो कंफ्यूज मत होना, मनीषा रामदास ये पैरा बैडमिंटन प्लेयर हैं और मनीषा कल्याण ये फुटबॉल प्लेयर हैं। अभी ICC women's cricketer of the year किससे चुना गया था? स्मृति मंधाना को। Hockey women's player of the year चुना गया था गुरजीत कौर को। और अभी BCC sports women of the year पूछेंगे तो मीराबाई चानू को चुना गया था जो कि वेटलिफ्टर है। ध्यान रखना ये। बढ़ते आगे चलो बताओ, ऑक्सफोर्ड के द्वारा वर्ष 2022 के लिए किसे वर्ड ऑफ द ईयर चुना गया? तो आंसर होगा गॉब्लिन मोड को। तो अभी ऑक्सफोर्ड ने वर्ष 2022 के लिए गॉब्लिन मोड को वर्ड ऑफ द ईयर चुना है और पहली बार इसे सार्वजनिक रूप से वोट करा के चुना गया है।
इसका मतलब होता है कड़बोली, मतलब ऐसे लोग जो सामाजिक मानदंडों को या अपेक्षाओं को अस्वीकार करते हैं। और आपको याद होगा 2021 में ऑक्सफोर्ड ने किसे वर्ड ऑफ द ईयर चुना था? वैक्स को, जबकि children word of the year चुना था एंजाइटी को। अभी 2022 की बात करें अगर, तो मेरियम वेबस्टर डिक्शनरी ने गैस लाइटिंग को वर्ड ऑफ द ईयर चुना और कॉलिंस डिक्शनरी ने किसे चुना था? पैरामेक्राइसिस को। तो ये भी ध्यान रखना। बढ़ते आगे, चलो बताओ, दिसंबर 2022 में पहली बार भारत मध्य एशिया के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकारों की बैठक का आयोजन ये कहां पे किया गया? तो आंसर होगा नई दिल्ली में। तो अभी कब? 6 दिसंबर 2022 को नई दिल्ली में भारत और मध्य एशिया के बीच पहली बार राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकारों की बैठक का आयोजन किया गया। पहली बार किया गया तो इंपॉर्टेंट है। और इस बैठक की अध्यक्षता किसने की है? हमारे राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार ने, जो कि है अजीत डोभाल। और इस बैठक में क्या कहा गया कि आतंकवाद को मिलने वाली वित्तीय सहायता, फंडिंग को रोकना है, उस पर रोक लगनी चाहिए और हमारे बीच में संपर्क बेहतर होने चाहिए। अच्छा, मध्य एशियाई देश, मिड एशियन कंट्रीज कौन कौन सी हैं? कजाकिस्तान है, किर्गिस्तान है, ताजिकिस्तान है, उज्बेकिस्तान है और तुर्कमेनिस्तान है। और कजाकिस्तान आप जानते हो वर्ल्ड की सबसे बड़ी लैंडलॉक कंट्री कौन सी है? कजाकिस्तान है। और इसकी एक टेनिस प्लेयर आप जरूर याद रखना, उनका नाम है रेबेकिना। क्यों याद रखना? क्योंकि अभी विंबलडन ओपन जो कि टेनिस टूर्नामेंट है तीसरे नंबर का, उसमें वुमेन सिंगल का टाइटल इन्होंने जीता था पहली बार। और आपको याद होगा अभी शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन 2022 की अध्यक्षता ये किसके पास थे? उज्बेकिस्तान के पास। उज्बेकिस्तान के समरकंद में इसका आयोजन हुआ था। भारत और किर्गिस्तान के बीच में एक एक्सरसाइज होती है, बता सकती बता सकते हो कौन सी? तो आंसर होगा खंजर एक्सरसाइज। उसी तरह से डस्टलिक एक्सरसाइज ये किसके बीच होती है? भारत और उज्बेकिस्तान के बीच में। और काजिंद एक्सरसाइज ये होती है भारत और कजाकिस्तान के बीच में। वैसे कजाकिस्तान की कैपिटल अस्ताना थी पहले, फिर नूर सुल्तान कर दी, फिर वापस बदल के अस्ताना कर दी। चलो आप ये बताओ नरक का द्वार कहां पर है? यह है तुर्कमेनिस्तान में। तुर्कमेनिस्तान में है काराकम डेजर्ट, वहां पर है ये नरक का द्वार। अगर आपने इसको पहले नहीं सुना तो आपको बता दूं, कुछ नहीं है, गड्ढा है जिसमें चौबीसों घंटे आग लगी रहती है, मीथेन गैस निकलती रहती है उसके कारण। और यह भी न्यूज में आया था जब वहां के जो प्रेसिडेंट थे उन्होंने कहा था कि हम इसे बंद कर देंगे, तो ध्यान रखना ये। बढ़ते हैं आगे। चलो फिर बताओ, दिसंबर 2022 में बंगाल की खाड़ी में आने वाले चक्रवाती तूफान मंडोस का नामकरण किस देश ने किया? तो आंसर होगा यूनाइटेड अरब अमीरात। तो बंगाल की खाड़ी में मेंडोस नाम का चक्रवाती तूफान बना है जो कि दक्षिण के तीन राज्यों में आंध्र प्रदेश, पुडुचेरी और तमिलनाडु से टकराएगा। और इसका नाम किस देश ने रखा है? यूनाइटेड अरब अमीरात ने। इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है खजाना। तो आपको अगर मतलब पता है तो आप इसके आंसर तक वैसे भी पहुंच जाओगे। देखो मेंडोस का मतलब क्या होता है, इतना सा ध्यान रख लो, इसका मतलब होता है खजाना।
और खजाना किसके पास होता है? अमीर लोगों के पास होता है, बड़े आदमी, अमीर आदमी। तो ऐसे आप आंसर तक पहुंच जाओगे, यूनाइटेड अरब अमीरात। और 2022 का जो पहला चक्रवात था वो बंगाल की खाड़ी में उठा था, उसका नाम था असानी। असानी मतलब क्रोध। इसका नाम किसने रखा था? श्रीलंका ने। और 2021 के कुछ इंपॉर्टेंट तूफान आए थे, जैसे कि जवाद तूफान आया था, उसका नाम सऊदी अरब ने रखा था। यास नाम का तूफान आया था, उसका नाम ओमान ने रखा था। एक गुलाब आया था, पाकिस्तान ने नाम रखा था। तोकाते, तोकाते याद है आपको, म्यांमार ने उसका नाम रखा था। एक शाहीन आया था, शाहीन, उसका नाम कतर ने रखा था। तो ध्यान रखना। अब बात करेंगे कल के वीडियो में पूछे गए प्रश्न के उत्तर की। तो कल के वीडियो में आपसे पूछा था कि राष्ट्रीय जैव विविधता आयोग का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया, तो आंसर होगा सी अचलेंद्र रेड्डी। आप सभी ने प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर दिया है। और गाइज आज वीडियो के बीच में मैंने आपको कुछ नहीं बोला कि वीडियो को अगर अच्छा लगता है तो इसे लाइक जरूर कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ में इस वीडियो के लिंक को कॉपी करके शेयर जरूर कीजिएगा। तो अभी आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूं, अगर लाइक नहीं करा तो एक लाइक जरूर कर दो वीडियो को, कंटेंट अच्छा लगा, मेहनत अच्छी लगी तो, और शेयर करना मत भूलना प्लीज। आपके लिए, सिर्फ आपके लिए इसका क्विज बना करके अपलोड कर दिया गया ताकि आप अच्छे से इनकी प्रैक्टिस कर लो। आपकी CRACK EXAM Application पे वहां पे इनकी PDF भी आपको मिल जाएगी। अब ये रहा आज का आपका होमवर्क प्रश्न।